नमस्कार दोस्तों, टारगेट विद P S Parihar में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बीएड और बीटीसी अभ्यर्थियों के कट ऑफ, मेरिट और प्रतिस्पर्धा के बारे में। चूँकि आजकल विभिन्न कमेंट बॉक्स में, व्हाट्सएप ग्रुप में और मेरे टेलीग्राम चैनल पे अभ्यर्थी पूछते रहते हैं कि सर, बीएड अभ्यर्थियों के इस शिक्षक भर्ती में शामिल होने से बीएड अभ्यर्थी, बीटीसी अभ्यर्थियों को कितना खतरा उत्पन्न हो गया है, या बीएड अभ्यर्थियों का ही चयन होगा और बीटीसी अभ्यर्थी रुक जाएंगे। तो दोस्तों, इस पूरे मुद्दे पर आज हम लोग विस्तार से बात करेंगे कि बीटीसी अभ्यर्थियों को कितना खतरा उत्पन्न हो गया है और अब क्या स्थिति है। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले जो नए व्यूअर हैं, नए मित्र हैं, जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद ये बेल आइकन है, इसको भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी कोई एजुकेशनल वीडियो बनेगा या किसी भर्ती के संबंध में कोई अपडेट होगा तो उस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग इस चैनल से जुड़ जाइए। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विभिन्न राज्यों की और सेंटर की भर्ती के बारे में अपडेट्स दिए जाते हैं। हाँ तो दोस्तों, हम लोग बात कर रहे थे बीएड और बीटीसी अभ्यर्थियों के गुणांक और मेरिट के बारे में। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बीटीसी अभ्यर्थियों की। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि जो शिक्षक भर्ती हो रही है, हो चुकी है या होने वाली है, उसमें 40% मार्क्स जो होते हैं नंबर, वो जो एकेडमिक के होते हैं, यानी एकेडमिक के प्रतिशत का प्रतिशत, तो जैसे हाई स्कूल के 10%, इंटरमीडिएट का 10% और इसी तरीके से ग्रेजुएशन का 10% और जो प्रशिक्षण होता है उसका भी 10%। तो इस तरीके से 40% जोड़े जाते हैं। और उसके बाद में जो लिखित परीक्षा हो रही है 150 नंबर की, उसमें जो प्रतिशत आता है उस प्रतिशत का 60%, इस तरीके से नंबर ऐड किए जाते हैं। तो अब सबसे पहले हम लोग बीटीसी अभ्यर्थियों की बात करते हैं। चूँकि बीटीसी अभ्यर्थियों का जो एडमिशन होता है, जो प्रवेश होता है इनका एकेडमिक के आधार पर ही होता है, इसलिए बीटीसी अभ्यर्थी बीएड अभ्यर्थियों से नए भी हैं ज़्यादातर, तो इस वजह से बीटीसी अभ्यर्थियों के एकेडमिक में नंबर ज़्यादा रहते हैं। तो कितना ज़्यादा रहता है, आइए देखते हैं इस ग्राफ से। दोस्तों, चूँकि ये जो एडमिशन होता है बीटीसी अभ्यर्थियों का वो एकेडमिक पे होता है, इसलिए इनका नंबर जो है वो लगभग हाई स्कूल का हमने माना है 85% और इंटरमीडिएट का 80%, ग्रेजुएशन का 75% और जो ट्रेनिंग उनका है बीएड या बीटीसी या डीएलएड तो उसका 80%, 80 तो उसका, और ये जो प्रतिशत होता है इसका 10% जोड़ा जाना है। ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर, ये ये जो सूचना आई थी उस समय का है ये, इसमें लिखा हुआ है कि हाई स्कूल का percentage of marks in the examination multiple ten percent। इसी तरीके से इंटरमीडिएट का जो परसेंटेज ऑफ मार्क्स जैसे 60% है तो उसका 10% और तो वो हो जाएगा 6। इसी तरीके से लास्ट में देखिए आप लोग लिखा हुआ है कि असिस्टेंट टीचर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन जो हो रहा होने वाला है 150 नंबर का, उसके जो परसेंटेज ऑफ मार्क्स हैं इन द एग्जामिनेशन उसका जो है 60%, यानी कि अगर आपके 90 नंबर आता है और वो 60% नंबर माने जाएंगे, फिर उसका 60% नंबर जोड़ना है, यानी कि 36 नंबर जोड़ा जाएगा।
तो दोस्तों, हम लोग बात कर रहे थे कि बीटीसी अभ्यर्थियों की। तो बीटीसी के जो नंबर हैं वो टेंथ में 8.5 बने, बारहवीं में आठ, ग्रेजुएशन में पचहत्तर का सात दशमलव पाँच, जो जो भी इन्होंने की बीएससी, बीटेक, बीसीए जो भी किया होगा, और ट्रेनिंग का बीटीसी वगैरह का आठ। तो ये आपके जो नंबर है चालीस में से चालीस में से बत्तीस नंबर बीटीसी अभ्यर्थियों के आएँगे। ये हमने एवरेज लिया है, औसत लिया है बीटीसी अभ्यर्थी का। उसके बाद में दोस्तों हम लोग बात करते हैं बीएड के अभ्यर्थियों का। <clears throat> हालाँकि बीएड के भी कुछ अभ्यर्थी ऐसे होंगे जिनके काफ़ी अच्छे नंबर होंगे, ऐसा नहीं कि सभी बीएड अभ्यर्थियों के नंबर कम ही होंगे, लेकिन सामान्यतः ज़्यादातर बीएड के जो अभ्यर्थी हैं वो पुराने हैं और उस समय नंबर कम मिलते थे। तो दोस्तों हाई स्कूल को माना गया है एक औसत साठ प्रतिशत, बारहवीं में पचपन, ग्रेजुएशन में पचपन और ट्रेनिंग में बीएड में भी अच्छे नंबर मिल जाते हैं। तो इस तरीके से जो ये नंबर हुआ, हाई स्कूल का जो साठ प्रतिशत का दस प्रतिशत छः आया और पचपन का दस प्रतिशत पाँच दशमलव पाँच, ग्रेजुएशन पचपन प्रतिशत का दस प्रतिशत पाँच दशमलव पाँच और जो बीएड है उसके प्रतिशत का दस प्रतिशत आठ नंबर, तो ये होता है पच्चीस। और बीटीसी अभ्यर्थियों का जो हो रहा था वो हो रहा था बत्तीस। तो बीटीसी अभ्यर्थियों का बत्तीस और जो बीएड अभ्यर्थियों का औसत जो नंबर माना गया है वो बनता है पच्चीस। तो ये अंतर आया दोस्तों सात पॉइंट का, जो गुणांक जोड़ा जाएगा उसमें सात पॉइंट के नंबर बीटीसी अभ्यर्थियों के ज़्यादा हैं। अब हम लोग बात करते हैं रिटन एग्जाम का। दोस्तों आपको मालूम होगा कि डेढ़ सौ नंबर का ये जो रिटन एग्जाम हो रहा है उसका जो प्रतिशत होगा उस प्रतिशत का साठ प्रतिशत लिया जाना है। एक साधारण अनुमान अगर लगाया जाए तो अगर कोई बीएड का अभ्यर्थी नब्बे नंबर लाता है डेढ़ सौ में से तो वो साठ प्रतिशत हुआ। साठ प्रतिशत का साठ प्रतिशत जब जोड़ा जाएगा तो छत्तीस नंबर, तो बीएड के एक अभ्यर्थी को मिलेंगे छत्तीस नंबर अगर वो नब्बे नंबर लाता है शिक्षक भर्ती परीक्षा में। इसी तरीके से बीएड अभ्यर्थी वो बीटीसी अभ्यर्थी अगर पचहत्तर नंबर लाता है, यानी कि पचास प्रतिशत होता है नंबर, और पचास प्रतिशत का साठ प्रतिशत तीस होता है दोस्तों, तीस होता है। तो ये अंतर आया छः नंबर का। तो बीटीसी के जो अभ्यर्थी है उसका छः नंबर कम है बीएड के अभ्यर्थी से, और जो एकेडमिक में सात नंबर ऑलरेडी बीटीसी वाला अभ्यर्थी के ज़्यादा है। तो दोस्तों अगर पंद्रह नंबर भी ज़्यादा ले बीएड के अभ्यर्थी तो बीटीसी अभ्यर्थी। तो दोस्तों जो ये जो अंतर है कोई ख़ास अंतर नहीं है। जो लिखित परीक्षा में चूँकि बीएड वालों से डर लग रहा था कि बीएड वाले लिखित परीक्षा में बहुत ज़्यादा नंबर ला सकते हैं, बीटीसी वाले नंबर कम लाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप लोग देख रहे हैं कि छः नंबर छः पॉइंट का अंतर आएगा अगर पंद्रह नंबर बीएड वाले अभ्यर्थी ज़्यादा लाएँगे। और एक चीज़ मैं कहना चाहता हूँ कि ऐसी बात भी नहीं है कि इसमें चूँकि कोई रीजनिंग जीएस के क्वेश्चन नहीं आने हैं तो बीएड वाले अभ्यर्थी के नंबर ज़्यादा आ जाएँगे। ज़्यादातर सिलेबस बीटीसी विद्यार्थियों के भी फेवर का है, चूँकि शिक्षा, मनोविज्ञान, बाल शिक्षण, हिंदी, इंग्लिश इत्यादि में बीटीसी अभ्यर्थियों की भी उतनी ही अच्छी पकड़ है जितना कि बीएड के अभ्यर्थियों की। केवल किसी चीज़ में अगर अंतर आएगा तो वो है करेंट अफेयर्स में। अगर करेंट अफेयर्स की तैयारी अच्छी तरीके से बीटीसी के अभ्यर्थी करें तो वो भी रिटर्न में अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वैसे सीटें तो काफ़ी हैं, अड़सठ हज़ार पाँच सौ सीटें काफ़ी होती हैं। जितने भी पढ़ने वाले विद्यार्थी हैं तो उन सभी विद्यार्थियों का चयन हो जाएगा। और ये वीडियो बनाने का केवल यही उद्देश्य है कि अनावश्यक डरने की कोई बात नहीं है। और तो ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, कुछ कहना चाहते हो कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। लेकिन और जिन मित्रों ने इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लें। नमस्कार।